नमस्कार दोस्तों, मैं अलका स्वागत करती हूँ आपका अपने ExcellenceFamily में, जहां आज हम जानेंगे मानव पूंजी के स्रोत। मानव पूंजी के स्रोत हम पहले भी चर्चा कर चुके हैं। शिक्षा, स्वास्थ्य, प्रशिक्षण, प्रवासन, सूचना, ये सब मानव पूंजी के स्रोत हैं। तो इस टॉपिक में हम एक एक करके इन सभी स्रोतों के बारे में जानेंगे। इनमें सबसे महत्वपूर्ण स्रोत केवल शिक्षा और स्वास्थ्य है। शिक्षा और स्वास्थ्य के बाद बाकी सारी चीजें की आवश्यकता होती है। तो सबसे पहले हम शिक्षा के बारे में ही जानेंगे, ठीक है। तो लिखा है, शिक्षा में निवेश को मानव पूंजी का एक प्रमुख प्रमुख स्रोत माना गया है। इसके अतिरिक्त स्वास्थ्य में निवेश, कार्य के दौरान प्रशिक्षण, प्रबंधन तथा सूचना आदि मानव पूंजी के निर्माण के अन्य स्रोत हैं। वही जो मैंने आपको बोला कि पूंजी निवेश के अनेक स्रोत हैं या मानव पूंजी के अनेक स्रोत हैं, दोनों में से कुछ भी बोलो एक ही बात है, लेकिन सबसे प्रमुख स्रोत शिक्षा और स्वास्थ्य है। आगे लिखा है, आपके माता-पिता आपकी शिक्षा पर व्यय क्यों कर रहे हैं? व्यक्तियों द्वारा शिक्षा पर व्यय कुछ उसी प्रकार का खर्च है जैसा कि कंपनियां निश्चित अवधि में अपने दीर्घकालीन निश्चित लाभ को सुधारने के लिए पूंजीगत वस्तुओं पर करती है। हमें एक एक करके सभी स्रोत के बारे में पढ़ना है। तो सबसे पहले हम यहाँ से शिक्षा के बारे में पढ़ रहे हैं कि पूंजी निवेश के अनेक स्रोत हैं, जिसमें से सबसे महत्वपूर्ण स्रोत शिक्षा है, ठीक है। जिस प्रकार से माता-पिता हमारी शिक्षा पर क्या कर रहे हैं, खर्च कर रहे हैं, ठीक है, हमारी शिक्षा पर व्यय कर रहे हैं, तो इसका क्या फायदा है? इसका ये फायदा है कि भविष्य में अगर हमारी शिक्षा, जैसे हमारी शिक्षा डॉक्टर बनने की है और हम भविष्य में डॉक्टर बन गए, तो शिक्षा पर किया गया व्यय का क्या है, फायदा है। और अगर ऐसे व्यय से हम डॉक्टर नहीं बने तो ये हमारा व्यय किसी काम का नहीं रहेगा। तो उसी प्रकार से कहा जा रहा है कि जैसे माता-पिता आपकी शिक्षा पर व्यय इस कारण करते हैं कि इस व्यय का आपको लाभ हो, उसी तरीके से देश की सरकार भी चाहती है कि देश के युवाओं पर, देश के युवाओं के लिए शिक्षा पर जो खर्च किए जा रहे हैं, निःशुल्क शिक्षाएं भी दी जा रही है। और ऐसा कोई संस्थान नहीं है जहां पर ऐसा लिखा है कि यहाँ अमीर के बच्चे पढ़ेंगे, गरीब के बच्चे नहीं पढ़ेंगे। आज आईआईटी पे भी गरीब का बच्चा जा रहा है, ठीक है। तो शिक्षा के लिए प्राइवेट संस्थान भी है और सरकारी संस्थान भी है। तो वो व्यक्ति डिसाइड करता है कि उसे कहाँ पढ़ना है, उसके द्वार दोनों दोनों के लिए खुले, मतलब प्राइवेट सेक्टर के लिए भी और गवर्नमेंट सेक्टर, दोनों में वो कहीं भी जा सकता है पढ़ने के लिए, ठीक। तो जैसे माता-पिता आपके, अ, शिक्षा पर खर्च करते हैं और सोचते हैं कि हमें इसका लाभ हो, वैसे ही सरकार सोचती है कि हम देश के युवाओं के लिए जो खर्च कर रहे हैं, तो देश के युवा उस शिक्षा को सही तरीके से प्राप्त करें और देश में अपना योगदान दे। तो शिक्षा पर माता-पिता के द्वारा किए गए व्यय की तुलना किससे की गई? एक कंपनी में एक व्यक्ति निवेश करता है कि हाँ मैं इस कंपनी को खोलूंगा और मुझे दीर्घकालीन लाभ होगा। फिर लिखा है इसमें कि इसी प्रकार व्यक्ति अपने भविष्य की आय को बढ़ाने के लिए शिक्षा पर निवेश करता है। शिक्षा की भांति स्वास्थ्य को भी व्यक्ति के साथ साथ देश के विकास के लिए एक महत्वपूर्ण आगत माना जाता है। बिल्कुल, अगर आपने शिक्षा हासिल कर ली और आप स्वस्थ ही नहीं हो तो आपकी शिक्षा का क्या महत्व रह जाएगा। तो शिक्षा और स्वास्थ्य दोनों साथ साथ चलते रहना चाहिए, क्योंकि आप स्वस्थ रहोगे तो ही तो आप पढ़ पाओगे, ठीक है। फिर आगे लिखा है, किसी भी कार्य को अच्छी तरह से कौन कर सकता है, एक बीमार व्यक्ति या एक स्वस्थ व्यक्ति? तो हमको पता है एक स्वस्थ व्यक्ति काम को अच्छे तरीके से कर सकता है। जैसे शिक्षित अशिक्षित की तुलना में शिक्षित व्यक्ति काम अच्छे से करता है, ठीक है, उसी तरीके से बीमार की तुलना में स्वस्थ व्यक्ति काम अच्छे से करता है। फिर आगे लिखा, चिकित्सा सुविधाओं के सुलभ नहीं होने पर एक बीमार श्रमिक कार्य से विमुख रहेगा, इससे उत्पादकता में कमी आएगी। देश का विकास देश के युवाओं पर ही निर्भर है। अब देश का युवा स्वस्थ नहीं है, उसे सही समय पर स्वास्थ्य सुविधाएं नहीं मिली है तो वह काम नहीं कर पाएगा, ठीक है, उसका शरीर काम करने के लायक नहीं रहेगा। जब वो काम नहीं करेगा उत्पादन नहीं होगा, उत्पादन नहीं होगा तो देश का विकास नहीं होगा। क्योंकि देश का विकास कैसे होता है? देश में जो उत्पादन होता है उसकी सबसे पहले देश में पूर्ति की जाती है, फिर उस अतिरिक्त उत्पादन का निर्यात किया जाता है, विदेशी मुद्रा की प्राप्ति की जाती है। ऐसे अनेक काम है जिससे देश का विकास होता है। फिर आगे लिखा, अतः इस प्रकार से स्वास्थ्य पर व्यय मानव पूंजी के निर्माण का एक महत्वपूर्ण स्रोत है। शिक्षा के बारे में हमने पढ़ लिया, फिर अगला हमारा यहाँ से स्वास्थ्य स्टार्ट हो जाता है कि जितना खर्च आप शिक्षा पर करते हो उतना ही खर्च आपको स्वास्थ्य पर भी करना चाहिए, क्योंकि स्वास्थ्य है तो ही शिक्षा है, स्वच्छ स्वस्थ रहोगे तो ही शिक्षा लोगे। तो लिखा है यहाँ कि स्वास्थ्य के लिए हमारे देश की सरकार क्या काम कर रही है। शिक्षा के लिए तो हमने बताई थी आपको कि शिक्षा के लिए सरकार अनेक काम कर रही है। आईआईटी गरीब का बच्चा भी कर रहा है, अमीर का बच्चा भी कर रहा है। अब उस पर निर्भर है कि वो गवर्नमेंट सेक्टर गवर्नमेंट से करे या प्राइवेट से करे, ठीक। आगे लिखा, प्रतिषेधी आयुर्विज्ञान जिसे टीकाकरण कहा जाता है। इसका मतलब होता है जैसे पोलियो की दवा क्यों पिलाई जाती है? ताकि बच्चे को पोलियो ना हो, किसी बच्चे के अंदर विकलांगता के लक्षण ना आए। तो व्यक्ति को स्वस्थ रखने के लिए सरकार जब वो माँ के पेट में आ जाता है तब से ही प्रयास करने लग जाती है। माँ के थ्रू बच्चे तक वो टीका पहुंचाया जाता है, ठीक है।
अब ये व्यक्ति पर डिपेंड करता है वो प्राइवेट में जाके अपना इलाज कराए या गवर्नमेंट में जाके अपना इलाज कराए। सरकार तो अपनी तरीके से प्रयास कर रही है। तो इस प्रतिषेधी आयुर्विज्ञान जिसे टीकाकरण कहते हैं, इसका मतलब है कि यह व्यक्ति के अंदर रोग ही आने नहीं देता। अगला लिखा है चिकित्सीय आयुर्विज्ञान, जिसे बीमारियों के क्रम में उसकी चिकित्सा, जैसे अभी कोरोना आया था तो उसके लिए भी हमारे देश में वैक्सीन वगैरह बनी है। तो सरकार इस सेक्टर में भी काम करती है कि एक तो बीमारियां व्यक्ति के अंदर प्रवेश ही ना करे, उसके लिए पहले से ही टीके बन गए, और दूसरी ओर जब कभी कोई महामारी आ जाती है तो उसकी रोकथाम के लिए भी सरकार काम करती है। फिर लिखा तथा सामाजिक आयुर्विज्ञान, स्वास्थ्य संबंधी साक्षरता या ज्ञान का प्रसार। सामाजिक आयुर्विज्ञान, इसमें मतलब समाज को स्वस्थ रहने के लिए अनेक प्रकार से प्रचार प्रसार किए जाते हैं। कोई वस्तुएं होती है तो उस पर लिखा जाता है, जैसे तंबाकू के ऊपर लिखा जाता है कि तंबाकू से कैंसर होता है, धूम्रपान करना स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है, सिगरेट नहीं पीना चाहिए, ठीक है, मदिरा पान नहीं करना चाहिए। तो ऐसे अनेक बातों के माध्यम से समाज क्या करती है, आपको समझाती है। फिर लिखा और इनके साथ साथ स्वच्छ पेयजल का प्रावधान आदि पर खर्च होने वाली राशि स्वास्थ्य व्यय के विभिन्न रूप है। स्वच्छ भारत अभियान ये भी चल रहा है, क्योंकि जितनी ज़्यादा स्वच्छता होगी उतना ही व्यक्ति स्वच्छ स्वस्थ रहेगा। और दूसरी बात, उसको अच्छा आ, मतलब अब शुद्ध पेयजल पहुंचाने की भी सरकार सुविधा दे रही है कि व्यक्ति को किसी प्रकार की पानी पीने से किसी प्रकार की, क्योंकि पानी में ही सबसे ज़्यादा बैक्टीरिया होते हैं जो व्यक्ति को बीमार करते हैं, तो सरकार द्वारा शुद्ध पेयजल की सुविधाएं उपलब्ध कराई जा रही है। आज हम देख रहे हैं कि घर घर में जो वो नीली पाइपलाइन है एक, जो कि सरकारी लाइन है, उसके थ्रू लोगों तक पानी पहुंचाया जा रहा है। तो ये सब क्या है, सरकार के प्रयास ही है। फिर आगे है स्वास्थ्य पर किया गया व्यय स्वस्थ श्रम बल की पूर्ति को प्रत्यक्ष रूप से बढ़ाता है और इसी कारण यह मानव पूंजी निर्माण का एक स्रोत है। मतलब अगर व्यक्ति के स्वास्थ्य पर काम किया गया तो वह देश के लिए काम करेगा और देश का विकास होगा। ठीक, फिर आगे लिखा फर्में अपने कर्मचारियों के कार्यस्थल पर प्रशिक्षण में व्यय करती है। अब यहाँ से प्रशिक्षण स्टार्ट हो जाता है। हम मानव पूंजी के स्रोत पढ़ रहे हैं जिसमें हमने शिक्षा पढ़ लिया, स्वास्थ्य पढ़ लिया, अब प्रशिक्षण पढ़ रहे हैं। प्रशिक्षण मतलब कौशल। इसमें लिखा है कि अपने फर्म अपने कर्मचारियों को कार्यस्थल पर प्रशिक्षण देती है, मतलब उन्हें ट्रेनिंग देती है कि काम कैसे करना है। इसके कई तरीके हो सकते हैं। फर्म के अपने कार्यस्थान पर ही पहले से काम को जानने वाले कुशल कर, कर्मी कर्मचारियों को काम सिखा सकते हैं। मतलब जब कोई नया व्यक्ति आता है काम करने के लिए तो उसे उन्हीं व्यक्तियों के द्वारा ट्रेनिंग दे दी जाती है जो पहले से ही उस काम को करने में एक्सपर्ट हो गए हो। या दूसरा तरीका है कि कर्मचारियों को किसी अन्य संस्थान या स्थान पर प्रशिक्षण पाने के लिए भेजा जा सकता है, ट्रेनिंग के लिए भेजा जा सकता है। हम सुनते कि यार उसकी तो उस कंपनी में जॉब लगी, पंद्रह दिन की ट्रेनिंग है, सात दिन की ट्रेनिंग है, उसे ट्रेनिंग के लिए इंदौर जाना है, उसे ट्रेनिंग के लिए दिल्ली जाना है। तो ये सब क्या है, कार्य को सही तरीके से करें, क्योंकि प्रशिक्षण देने का उद्देश्य क्या है, कम से कम समय में अच्छे से अच्छा काम हो। अगर किसी काम को सिखा दिया जाएगा तो उसमें खर्चा भी कम होगा और समय पर काम पूरा हो जाएगा। और अगर आप व्यक्ति को बिना कुछ सिख-, सिखाए कह दोगे कि आप इस काम को करो और वह अपने ही तरीके से काम करता जाएगा करता जाएगा, तो क्या होगा, उसमें समय अधिक लगेगा और काम भी समय पर पूरा नहीं होगा। तो समय पर अगर काम चाहते हो तो उसे ट्रेनिंग दो। लिखा है दोनों ही विधियों में फर्म अपने कर्मचारियों के प्रशिक्षण का कुछ व्यय वहन करती है। बिल्कुल, अब आप ट्रेनिंग दोगे तो उसमें खर्चा तो आएगा ही सही। इसी कारण से फर्म इस बात पर बल देगी कि प्रशिक्षण के बाद वे कर्मचारी एक निश्चित अवधि तक अवधि तक अवश्य फर्म के पास कार्य करे। अब कंपनी ने ट्रेनिंग दे दी तो कंपनी ये चाहेगी कि व्यक्ति कुछ समय तक हमारे पास काम करे ताकि उसकी ट्रेनिंग में जो भी खर्चा हुआ उसके काम से वसूला जा सके। इस प्रकार फर्म उनके प्रशिक्षण पर किए गए व्यय की उगाही अधिक उत्पादक से हुए, हुए लाभ के रूप में कर पाने में सफल रहती है। फिर आगे लिखा, कार्य के दौरान प्रशिक्षण पर किया गया व्यय भी इस दृष्टि से मानव पूंजी का स्रोत बन जाता है। ऐसे खर्च की तुलना में श्रम उत्पादकता में वृद्धि से हुए लाभ कई अधिक होते हैं। मतलब आप ट्रेनिंग पर जितना ज़्यादा खर्च करते हो उससे कई ज़्यादा फायदा आपको उत्पादन से हो जाता है। अगर आपने ट्रेनिंग पे सही से खर्चा किया है और सही ट्रेनिंग दी है तो उस खर्चे की भरपाई उस व्यक्ति द्वारा अधिक उत्पादन से हो जाती है। अब अगला यहाँ पे लिखा है कि व्यक्ति अपने मूल स्थान की आय से अधिक आय वाले रोजगार की तलाश में प्रवासन पलायन करते हैं। तो यहाँ से प्रवासन वाला पॉइंट स्टार्ट हो जाता है, जो भी मानव पूंजी का स्रोत है। और प्रवासन किसी भी देश की अर्थव्यवस्था के लिए अच्छा भी माना जाता है। प्रवासन का मतलब होता है एक स्थान से दूसरे स्थान जाकर काम करना, जिसके दो कारण होते हैं। या तो बेरोजगारी होती है जहां पर वो रहते हैं उन्हें काम नहीं मिलता, और दूसरा वो अधिक आय के कारण एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाते हैं। तो लिखा है यहाँ कि व्यक्ति अपने मूल स्थान की आय से अधिक आय वाले रोजगार की तलाश में पलायन करते हैं। भारत में ग्रामीण क्षेत्रों से शहरों की ओर प्रवासन मुख्यतः गांवों में बेरोजगारी के कारण होती है। हमने पहले पढ़ लिया, आय या बेरोजगारी के कारण व्यक्ति एक स्थान से दूसरे स्थान जाता है। तकनीकी शिक्षा संपन्न अभियंता मतलब इंजीनियर, अभियंता का मतलब डॉक्टर आदि भी अच्छे वेतनमानों की अपेक्षा से दूसरे देशों में चले जाते हैं। आज अमेरिका में भारत की 48 लाख जनसंख्या है। डॉक्टर, इंजीनियर इन सब के रूप में अपनी सेवाएं दे रही है, तो अधिक आय की चाह में ये जा रहे हैं। प्रवासनों की दोनों ही स्थितियों में परिवहन की लागत और उच्चतर निर्वाह लागत के साथ एक अनजाने सामाजिक सांस्कृतिक परिवेश में रहने की मानसिक लागतें भी प्रवासी श्रमिकों को सहन करनी पड़ती है। जब वह किसी देश में जाते हैं तो वहाँ के वातावरण को उन्हें अपनाना पड़ता है, तो वहाँ रहने खाने पीने सबकी लागत भी उन्हें वहन करनी पड़ती है। तो जब वो वहाँ पर काम करते हैं और वो आय के लिए अधिक आय प्राप्त करने के लिए उस स्थान पर गए, तो जब उन्हें वहाँ से अधिक आय मिल जाती है तो उनके खाने पीने की लागत भी सही मानी जाती है। और अगर ये आय नहीं बढ़ती है, जैसे पचास हजार रुपये हमारे भारत में भी वो कमा रहा था और पचास हजार रुपये ही वो दूसरे देश में या दूसरी शहर में जाके कमा रहा है, तो इससे उसे क्या फ़ायदा हुआ? कुछ फ़ायदा नहीं हुआ, ठीक है। और जब वो पचास की जगह अस्सी कमा रहा है तो उसके रहने की लागत तो वहां से निकल रही है अस्सी हजार में, तो वो लागत सही मानी जाएगी। कुल मिला के अगर आप अधिक आय के लिए दूसरे स्थान पर जाते हो तो वहां पर आपको इतना पैसा मिलना चाहिए जिससे आपके रहने की लागत निकल सके। किंतु नए स्थान पर उसकी कमाई प्रवा-, प्रवास से जुड़ी सभी लागतों से कहीं अधिक होती है। क्या बोला? नए स्थान पर उसकी कमाई प्रवास से जुड़ी सभी लागतों से अधिक होती है। वो दूसरी जगह गया ही क्यों? अधिक आय के लिए। अतः प्रवासन पर व्यय भी मानव पूंजी निर्माण का स्रोत है। तो ये बोला गया है कि आप एक स्थान से दूसरे स्थान पर अधिक आय प्राप्त करने के लिए जाते हो तो आपकी आय अधिक होनी चाहिए, और आपकी आय अधिक हो गई तो आप रहने के लिए वहां पर जो खर्चा करते हो वो सही माना जाएगा। अब अगला लिखा है यहाँ पर, अ, सूचना। हम यहाँ पे पहले से लिख से अगला स्रोत सूचना। हमारे पांच स्रोत हो गए हैं, पहला शिक्षा, स्वास्थ्य, फिर तीसरा हमने किसके बारे में पढ़ा है यहाँ पर, जल्दी से कमेंट करके बताइए, इतना टाइम लग रहा है। तीसरा हमने किसके बारे में पढ़ा? अब भी तो पढ़ा है, नहीं याद आ रहा है, फिर सोचो सोचो, फिर से मैं रिवाइज कराती हूँ। पूंजी निवेश, शिक्षा, स्वास्थ्य, प्रशिक्षण जिसे कौशल कहते हैं, फिर चौथा अभी अभी जस्ट हमने पढ़ा है क्या है, प्रवासन, और पांचवा अब हम पढ़ने जा रहे हैं। इतना बस रामायण जिसे सुनो मत, बातों को समझो भी सही। पांचवा हम यहाँ पे पढ़ने जा रहे हैं सूचना के बारे में। अब सूचना एक विद्यार्थी के लिए भी आवश्यक होती है और एक बिजनेसमैन के लिए, एक साधारण साधारण सभी व्यक्ति के लिए आवश्यक होती है। तो स्टूडेंट तक सूचना पहुंच जानी चाहिए कि उसे कौन से विद्यालय में पढ़ने से क्या फायदा है, कहाँ उसे कितनी छात्रवृत्ति मिल रही है, कहाँ गवर्नमेंट उसे क्या सुविधा दे रही है, और एक बिजनेसमैन के पास भी सूचना पहुंचनी चाहिए कि कहाँ इन्वेस्ट करने से उसे फायदा है, कहाँ इन्वेस्ट करने से उसे नुकसान है। तो लिखा है यहाँ कि व्यक्ति श्रम बाजार तथा दूसरे बाजार जैसे शिक्षा और स्वास्थ्य संबंधी सूचनाओं को प्राप्त करने के लिए व्यय करते हैं। वे यह जानना चाहते हैं कि विभिन्न प्रकार के कार्यों में वेतनमान क्या है, या फिर क्या शैक्षिक संस्थाएं सही प्रकार के कौशल में प्रशिक्षण दे रही है और किस लागत पर दे रही है। यह जानकारी मानव पूंजी में निवेश करने से प्राप्त मानव पूंजी के भंडार का सदुपयोग करने की दृष्टि से बहुत उपयोगी होती है। मतलब जब सूचनाएं व्यक्ति तक पहुंच जाएगी तो वो जल्दी से डिसीजन लेके जल्दी से काम शुरू करते हैं। इसलिए श्रम बाजार तथा अन्य बाजारों के विषय में जानकारी प्राप्त करने पर किया गया व्यय भी मानव पूंजी का स्रोत माना गया है। ठीक है, व्यक्ति और विद्यार्थी दोनों के पास सूचनाएं सही समय पर पहुंचनी चाहिए और इन सूचनाओं को प्राप्त करने के लिए निवेश भी किया जाता है। अनेक साइबर के माध्यम से, अनेक पोर्टल के माध्यम से व्यक्तियों तक सूचना पहुंचाने का काम करते हैं। जैसे आज किस सेक्टर में जॉब निकली है, नौकरी है, तो MP online, Kiran news agency, अनेक प्रकार के पोर्टल है जो हम तक सूचना पहुंचाते हैं। ठीक है, फिर आगे लिखा, भौतिक पूंजी की अवधारणा के आधार पर ही मानव पूंजी के वैचारिक आधार की रचना की गई है। दोनों प्रकार की पूंजी के बीच कुछ समरूपता है और कुछ प्रभावशाली असमानता है, जिसे बॉक्स नंबर 4.1 में हमें देखना होगा। क्या बोला वो? भौतिक पूंजी और मानव पूंजी दोनों में अंतर है। भौतिक पूंजी क्या है? अचल है, एक स्थान से दूसरे स्थान नहीं जा सकती। भूमि को आप एक स्थान से दूसरे स्थान ले जा सकते क्या? नहीं ले जा सकते, लेकिन एक तरीके से ले जा सकते हो, उसको बेचकर उसके मूल्य को एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जा सकते हो। जबकि मानव पूंजी कैसी है? अदृश्य है। मानव पूंजी को देखा नहीं जा सकता है, जबकि भौतिक पूंजी को देखा जा सकता है। ठीक है, तो इनकी कोई समानता असमानता है, उसे आपको 4.1 में पढ़ना होगा। ये बॉक्स यहाँ पर बना हुआ है जो कि बहुत ही इजी है, पढ़ते से ही आपको सब समझ आ जाएगा, समझाने जैसा इसमें कुछ भी नहीं है। और अब आपको यहाँ तक आपने जो स्रोत पढ़े हैं उसमें किसी भी स्रोत में कोई भी डाउट है तो जल्दी से डाउट को पूछिए।